साथियों, क्या आप जानते हैं हमारे देश में हर वर्ष 10 मिलियन migraine के पेशेंट और करीब इतने ही पेशेंट पशुओं में एक बीमारी पाई जाती है जिसको हम cattle_ringworms के नाम से जानते हैं। यह trichophyton_verrucosum नाम की एक फंजाई होती है जो पशुओं में रिंगवर्म कॉज करती है। आज हम उन सब के उपचार के संबंध में बात करेंगे। घरों में पाए जाने वाला एक कॉमन सा प्लांट जिसको मेहंदी के नाम से हम लोग जानते हैं, जैसा कि आप इसमें देख पा रहे होंगे, ये मेहंदी जो है इसको हम Lawsonia_inermis के नाम से जानते हैं और ये लिथरेसी फैमिली का है। बहुत सारे केमिकल कॉन्स्टेंट इसके अंदर पाए जाते हैं, जिसमें से कुछ flavonoid, isoflavonoid, coumarin, naphthoquinone, glycosides and several other antioxidants भी इसके अंदर पाए जाते हैं। लासोन आदि आदि बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स भी इसमें पाए जाते हैं। तो इसका Propagation सीड के माध्यम से और cuttings के माध्यम से हम आसानी से कर सकते हैं। अब हम इसके गुणों की अगर बात करें तो इस प्लांट के पत्र, इसका स्टेम का डिकॉक्शन, पत्र का सुरस और रूट का भी पाउडर अगर सूखा हुआ है तो, नहीं तो इसका डिकॉक्शन हम तैयार करके यूज़ कर सकते हैं। तो पहले हम जानें कि एलोपैथी में इसके पत्र का डिकॉक्शन एंटी हीमोरेजिक होता है और होम्योपैथी में इसके विभिन्न पार्ट जैसे कि इसकी छाल और इसके पत्र का हम अगर डिकॉक्शन बनाएं तो लीवर डिसऑर्डर्स के लिए, इसके साथ साथ ट्यूमर के लिए इस्तेमाल करते हैं और सिद्धा सिस्टम में इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके जूस बनाकर हम इस्तेमाल करते हैं फीवर को ठीक करने के लिए। और इसकी जो छाल होती है और इसकी जो रूट का पाउडर होता है उसको सुखा के अगर हम इस्तेमाल करें तो हर्पीज़ और gonorrhoea जैसे स्किन में जो इन्फेक्शन होता है उसको भी यह इजीली ठीक कर देता है।
अब आप देख रहे होंगे कि migraine जैसा कि बहुत कॉमन समस्या है, उसके लिए क्या करें। इसके एपिकल पोर्शन, इसके leaves और इसके flowers का हम विनेगर के साथ paste बनाकर अफेक्टेड एरिया जहाँ पे दर्द हो रहा है, थ्रोबिंग जैसा फील हो रहा है, अप्लाई करना चाहिए। आसानी से कुछ दिनों में पाँच से दस एम एल पत्र का स्वरस और external application जो हम इसका paste बनाते हैं करने से migraine में विशेष लाभ होता है। और पशुओं में क्या कर सकते हैं, इसके paste बनाकर रिंग वॉर्म का जो क्षेत्र है वहाँ अप्लाई कर सकते हैं। इसके बीज जो होते हैं, बीज से हम तेल तैयार करते हैं जो कि वुंड हीलिंग में हेल्प करता है। और वुंड हीलिंग भी उन पेशेंट में, जैसे कि डायबिटिक पेशेंट है तो उसमें कई बार घाव नहीं भरते हैं, जबकि इसका तेल हाइपोटेंसिव प्रॉपर्टी रखता है, ग्लूकोज को कंट्रोल करता है, लीवर डिटॉक्सिफिकेशन का कार्य करता है, ब्लड से फ्री रेडिकल्स को रिमूव करने का कार्य करता है जो कैंसर की सेल को बढ़ाने में हेल्प करते हैं। तो इस तरह से यह ब्लड प्यूरिफिकेशन में भी अपना योगदान रखता है। इसका जो सीड का ऑयल है उसको वुंड हीलिंग में अप्लाई करते हैं। कई बार डायबिटिक पेशेंट के घाव नहीं भरते हैं, वहाँ भी इसका तेल हम अप्लाई कर सकते हैं। splenomegaly, जिसको पीलिया वृद्धि कहते हैं, उसमें भी इसके पत्र का सुरस बहुत फ़ायदा करता है। इसको हम आसानी से अपने घरों में लगा सकते हैं। आप जानते हैं कि इसके पत्र हेयर टॉनिक होते हैं, एंटी फंगल होते हैं, एक्जिमा की समस्या हो जाती है स्किन में, सोरियासिस की समस्या है, उसमें भी इसका जो तेल होता है बीज का, वो फ़ायदा करता है। विभिन्न plant part इसके फ़ायदा करते हैं। आजकल शोध से पता चला है कि कुछ न्यूरोडिजेनरेटिव डिसीजेज जो पाई जाती हैं उसमें भी मेहंदी का भरपूर उपयोग किया जा रहा है। ख़ासतौर से अगर अल्जाइमर की बात करें, जिसमें धीरे धीरे मेमोरी लॉस होता है, उसमें भी इसका तेल और इसका डिकॉक्शन इस्तेमाल किया जाता है। इसकी bark का और रूट का डिकॉक्शन हम ट्यूबरक्लोसिस में पेशेंट को देते हैं, ट्यूबरक्लोसिस में भी काफ़ी राहत देता है। और क्योंकि हम पहले ही बता चुके हैं एंटी हीमोरेजिक है, तो ये ब्लड का लॉस जो होता है उससे भी प्रिवेंट करता है।
आने वाली वीडियो में हम फिर आपको कल मिलेंगे नए प्लांट के साथ। आप सभी का धन्यवाद। आपके कुछ प्रश्न हो तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। बहुत सारी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। यूनानी चिकित्सा में तो इसके flowers का एक्सट्रैक्ट तैयार करते हैं जो कि वोलेटाइल नेचर होता है। कई बार कमर में दर्द होता है जिसको lumbago की समस्या होती है, महिलाओं में ये जनरली देखा गया है। इसके साथ साथ कुछ बहनों में मेंस्ट्रुअल साइकिल से संबंधित समस्याएं होती हैं जिसको amenorrhoea कहते हैं, साइकिल का ना आना या फिर बहुत लेट आना, इस तरह की जो समस्याएं होती हैं उसमें इसका सुरस बहुत कार्य अच्छा कार्य करता है। कहा गया है कि ये इमीनागॉग है जो फीमेल हार्मोन को रेगुलेशन में हेल्प करता है, साइकिल का सही समय पे आना और उसका अच्छे से रेगुलेशन का कार्य भी इसके पत्र का डिकॉक्शन करते हैं। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ। आप सभी का धन्यवाद।